तो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करने वाले हैं कराची किंग्स और पेशावर जालमी के बीच में जो पीएसएल टी ट्वेंटी का मैच नंबर टू खेला जाएगा। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कौन से ऐसे प्लेयर्स हैं जिनको आज हम अपनी स्मॉल लीग में ट्राई कर सकते हैं, कौन से ऐसे प्लेयर्स हैं जिनको हम ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं एज अ प्लेयर। बहुत सारी ऐसी इंपॉर्टेंट इन्फो हम इस वीडियो में जानेंगे जो आपको अपनी टीम बनाने में काफ़ी मदद देगा। तो बस आपको पूरा वीडियो देखना है, कहीं पर भी स्किप नहीं करना। और इस वीडियो के बाद कोई फर्दर अपडेट आती है आफ्टर टॉस के बाद कोई ऐसी न्यूज़ जो आपकी फैंटेसी टीम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होगा, तो वो सारी चीज़ें हम आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे इन्फॉर्म करके बताते हैं बिल्कुल फ्री में। तो अगर अभी तक आप हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हो तो आपका हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना भी बहुत ज़रूरी है और बिल्कुल फ्री है। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दिया गया है, जाइए और जुड़ जाइए, बिल्कुल फ्री है। ये मैच खेला जाएगा नेशनल स्टेडियम कराची के ग्राउंड पे। हिस्टोरिकल बात करें तो इस ग्राउंड पे 49 मुकाबले खेले जा चुके हैं, 32 मुकाबले चेजिंग करने वाली टीम जीती है, एक सौ बहत्तर फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है। लास्ट सीजन जो प्रीवियस सीजन पीएसएल का था, 15 मुकाबले यहाँ खेले गए थे, 8 मुकाबले चेजिंग करने वाली टीम, 7 मुकाबले फर्स्ट बल्लेबाजी करने वाली टीम जीती थी और फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर एक सौ छियानवे का था, सेकंड इनिंग का 180 का था। स्पिनर्स ने चौंसठ तो पेसर्स ने 89 विकेट्स निकाले थे, यानी बल्लेबाजी के लिए ठीक विकेट था। प्लस स्पिनर्स बाद में गेम में आ जाते हैं और वैसे पेसर्स ने भी अच्छा किया हुआ, यानी यहाँ से इक्वल सपोर्ट है बॉलिंग से, बट बैटिंग के लिए थोड़ा अच्छा है। अब अगर हम बात करें रिसेंट फॉर्म मैचेस इस ग्राउंड के, मोस्ट रिसेंट अगर हम बात करें तो देखो एक सौ अट्ठावन बने चेज हो गए, यहाँ पे एक सौ निन्यानवे बने चेज हो गए, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे देखो 221 बने, यानी स्कोरिंग यहाँ पे हुई, यहाँ पे भी 160 बने स्कोरिंग हुई है, ठीक है। ओवरऑल अगर हम बात ओवरऑल अगर हम बात करें तो स्कोरिंग अच्छी खासी हुई है। स्पिनर और पेसर्स की बात करें तो 14 विकेट स्पिनर, पेसर्स ने 25 विकेट निकाले थे, यानी यहाँ से ऑलमोस्ट इक्वल सपोर्ट है, बाकी रन्स थोड़े बहुत बनते हैं। तो ये हो गया पिच रिपोर्ट। इसके अलावा कोई फ्रेश पिच रिपोर्ट आता है आफ्टर टॉस के बाद तो मैं आपको वो टेलीग्राम पे कन्वे कर दूंगा, बिल्कुल फ्री में। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाइए और जुड़ जाइए। दोनों ही टीमों के बीच में सत्रह बार मुकाबले खेले गए हैं, पेशावर ने बारह बार और कराची ने पाँच बार जीते हैं, ठीक है। दोनों ही टीम का बैटिंग बॉलिंग स्टाइल देख सकते हो। यहाँ पर आप देखेंगे तो शर्जील खान और मैथ्यू वेड और इमाद वसीम तीन लेफ्ट हैंडर है, बट यहाँ पर कोई ऑफ स्पिनर नहीं है इनके पास, ठीक है। बाकी यहाँ पर मैक्सिमम राइट हैंडर्स ही है, जिमी नीशम को और एस I you को छोड़ दो तो, ठीक है। बाकी देखो कराची की playing eleven with important players और विद रिसेंट स्कोर की अगर हम बात करें, जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर है James Vince, Shoaib Malik, Matthew Wade, Imad Wasim, James Fuller, Mohammad Amir, Imran Tahir, ये कुछ इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं। बट अगर हम रिसेंट फॉर्म की बात करें तो विंस का तो ठीक है, शर्जील खान का थोड़ा गड़बड़ है, हैदर अली का भी गड़बड़ है, एक लिस्ट में सेवेंटी सेवन का स्कोर है, शोएब मलिक का स्कोर अच्छा है, मैथ्यू वेड का ठीक ठाक है, इमाद वसीम का अच्छा है, उसके बाद जेम्स फुलर का ठीक ठाक है, उतना ख़राब नहीं है।
मोहम्मद आमिर का अच्छा है, इमरान ताहिर का अच्छा है और लिस्ट ए में अगर आप देखेंगे मीर हमजा का परफॉर्मेंस तो इनका भी अच्छा ही है, ठीक है। अब इनकी टीम से जो अच्छे खासे ओवर्स की बॉलिंग डालनी चाहिए वो कौन कौन है, देखो मीर हमजा, इमरान ताहिर और उसके बाद मोहम्मद आमिर और इमाद वसीम, ये लोग आपको अच्छे खासे ओवर डालते हुए दिखेंगे। कासिम अकरम और यहाँ पे जेम्स फुलर शेयर कर सकते हैं। ऐसा भी हो सकता है कि जो मीर हमजा अगर महंगे साबित हो गए तो इनके ओवर कट जाए और फुलर को मिल जाए या फिर कासिम अकरम को मिल जाए, ठीक है, इस तरीके से हो सकता है। मगर मगर एक चीज़ तो है कि कासिम अकरम ओवर शेयर करने के अच्छे खासे चांसेस रखते हैं। कि टीम के जो पावर प्ले के गेंदबाज है मोहम्मद आमिर, इमाद वसीम और मीर हमजा, डेथ में इनके पास मोहम्मद आमिर, जेम्स फुलर और मीर हमजा आ सकते हैं, ठीक है। मोहम्मद आमिर का ऑलमोस्ट कंफर्म है। अब देखो इनके बेंच प्लेयर तो अभी मिलेंगे नहीं, जो प्लेयर वाइज स्टैट्स है हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिलेगा। मैथ्यू वेड का, सॉरी यहाँ से मैथ्यू वेड का स्टैट्स अच्छा है, सत्ताईस का एवरेज है, रॉसिंगटन इक्कीस का एवरेज रखते हैं। इसके बाद यहाँ पे देखो जेम्स विंच का स्टैट्स अच्छा है, शर्जिल खान का और शोएब मलिक का स्टैट्स अच्छा है। शर्जिल खान का रिसेंट फॉर्म थोड़ा गड़बड़ है, अदरवाइज स्टैट्स अच्छा है। उसके बाद यहाँ पे हैदर अली तेईस का एवरेज है, इमरान तैयब ताहिर यहाँ पे सैंतालीस का एवरेज है, वहीं इरफान खान अट्ठारह का एवरेज है। और तैयब ताहिर का जो तैयब ताहिर का लिस्ट में फॉर्म भी अच्छा हुआ अच्छा है, ठीक है। दो फिफ्टी का स्कोरिंग है, एक सेवेंटी का स्कोरिंग है। तो अगर ये खेलते हैं तो ये आपके लिए अच्छे पिक हो सकते हैं, बस थोड़ा एक्सपीरियंस कम है। उसके बाद यहाँ से जेम्स फुलर, इमाद वसीम और बेन कटिंग का स्टैट्स अच्छा है। आप बैटिंग से ये बॉलिंग से और ये बैटिंग से आप हर एक प्लेयर का ओवरऑल स्टैट्स देख सकते हो। ये है कराची का बॉलर्स सेक्शन। स्टैट्स वाइज अगर देखेंगे तो मोहम्मद आमिर, एंड्रू टाइप, इमरान ताहिर, तबरेज़ शम्सी, ये इनके कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं जिनका स्टैट्स अच्छा है। मीर हमजा बावन मैच में इक्यावन विकेट है, मूसा खान अड़तीस विकेट है। इस तरीके से आप सबका देख सकते हो, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों आपको मैं फिर बता दूं कि विजन इलेवन पे दस हज़ार का फ्री गिव चल रहा है इस मैच में। अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया, विजन इलेवन पे साइनअप नहीं किया तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में विजन इलेवन का साइनअप लिंक मिलेगा, जाओ साइनअप करो। Daily free गिव मिलते हैं। आपके पास पैसे नहीं है, यहाँ पे फ्री गिव ज्वाइन करो, अपनी स्किल्स क्रिकेटिंग नॉलेज को दिखाओ और पैसे कमाओ। और कमाए हुए पैसे को इंस्टेंट विड्रॉल कर सकते हो क्योंकि इंस्टेंट विड्रॉल का फीचर है। डेली फ्री गिव तो मिलता ही है, फाइव हंड्रेड का Signup Bonus भी मिलेगा, जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया उससे साइनअप करोगे तो। और ये बोनस यूजेबल रहता है, ठीक है, ग्रैंड लीग्स में भी और स्मॉल लीग्स में भी। लोवेस्ट एंट्री फीस है, लॉन्ग टर्म तक देखेंगे तो यहाँ पे आपको बेनिफिट ज़रूर मिलेगा लोवेस्ट एंट्री फीस में अगर आप खेलेंगे तो। रैंकलेस का प्रोटेक्शन है, लीडर बोर्ड का गिव अवे चलता रहता है, वहाँ पे भी आप एक्स्ट्रा अमाउंट जीत सकते हैं अगर आपने अच्छा खेल दिखाया है तो। प्लस आपको यहाँ पे क्विक कस्टमर सपोर्ट भी मिलता है। तो कुल मिला के अच्छी साइट है, विजन इलेवन पर साइनअप नहीं किया तो कर लो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दिया गया है। साथ ही साथ यहाँ पे डिपॉजिट ऑफर भी चल रहा है। अगर आप लोग आ, आ, मतलब लोएस्ट एंट्री फीस है तो डिपॉजिट करके खेलने में क्या जाता है, तो थ्री नाइन नाइन से लेके फोर ट्रिपल नाइन के बीच में कोई भी अमाउंट जो कि आपका फर्स्ट डिपॉजिट होना चाहिए डिपॉजिट करते हैं तो हंड्रेड परसेंट का बोनस मिलेगा। और बोनस यहाँ पे यूजेबल रहता है, ये मत समझिएगा कि बोनस यूजेबल नहीं रहता है। यहाँ पे स्मॉलर लीग्स में भी बोनस यूजेबल रहता है, ग्रैंड लीग्स में भी बोनस यूज़ होता है, तो बोनस आपका यूटिलाइज हो जाएगा, ठीक है।
तो साइन अप कर लो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है विजन इलेवन का। अब देखो पेशावर टीम की बात करें तो बाबर आजम, Cadmore, Rovman Powell, Wahab Riaz, Usman Qadir, Salman Irshad, ये इनकी टीम के लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं। अब देखो यहाँ पर क्या हो सकता है, मोहम्मद हैरिस ओपन कर रहे हैं, एस आयूब ओपन भी करते हैं और मिडल ऑर्डर में भी खेलते हैं। मतलब अभी देखो क्या होता है, क्योंकि हैरिस ओपन कर सकते हैं। रिसेंट परफॉर्मेंस देखेंगे बाबर आजम का ठीक है, आयूब का लिस्ट में एक शतक आया था, उसके बाद कैडमोर का फॉर्म ठीक ठाक है, रोवमैन पॉवेल का फॉर्म ठीक ठाक है, जिमी नीशम का फॉर्म काफ़ी अच्छा था अभी ऐसे टी ट्वेंटी में, वहाब रियाज का फॉर्म अच्छा है और उसके बाद उस्मान कादिर का फॉर्म ठीक ठाक है और सलमान इरशाद अगर खेलते तो उनका भी फॉर्म ठीक है और अरशद इकबाल अगर खेलते तो इनका भी फॉर्म ठीक है। अब इनकी टीम से जो अच्छे खासे ओवर की बॉलिंग डालेंगे वो कौन कौन है, देखो इनमें से जो भी खेले इरशाद या इकबाल, ये लोग, उस्मान कादिर, उसके बाद वहाब रियाज, ये तीन की अच्छे खासे चांसेस है कि अच्छे खासे ओवर डालेंगे। बात रही मुकीम, आमिर जमाल और जिमी नीशम, तो ये लोग मिल के आठ ओवर डालेंगे। अब इनमें से कोई भी किसी को भी शेयर करते हुए दिख सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई। इनके पावर प्ले के बॉलर इरशाद इकबाल जो भी खेले और वहाब रियाज डेथ में भी यही रहने वाले हैं, ठीक है। अब इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स देख लेते हैं, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिलेगा। हैरिस का इक्कीस का एवरेज है, लेकिन ये बहुत हार्ड हिटर किस्म के बल्लेबाज हैं। उसके बाद यहाँ से बाबर आजम, रोवमैन पॉवेल और कैडमोर का स्टैट्स अच्छा है, सॉरी बाबर आजम, रोवमैन पॉवेल, कैडमोर और हारिस सोहेल का रिकॉर्ड अच्छा है। एस आयूब सत्ताईस का एवरेज रखते हैं, लिस्ट में फॉर्म उतना अच्छा नहीं था। राजा पक्सा का तेईस का एवरेज। उसके बाद यहाँ पे जो है जिमी नीशम, आमिर जमाल और दिया जी, तीनों का ही रिकॉर्ड अच्छा है। आप देखेंगे यहाँ पे जिमी नीशम का रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है और यहाँ आमिर जमाल का भी फॉर्म ठीक ठाक है, तीस का एवरेज है, चौदह मैच में पंद्रह विकेट है, तो खेलेंगे तो अच्छे पिक हो सकते हैं। डी अजीज़ भी ठीक ठाक स्टैट्स रखते हैं। उसके बाद यहाँ से वहाब रियाज, उस्मान कादिर, मुजीब अभी अनअवेलेबल है। पी हर्ट्स ग्लो इनका रिकॉर्ड अच्छा है, बीबीएल का फॉर्म देख लो। रिचर्ड गिलसन इनका भी फॉर्म ठीक है, अरशद इकबाल और सलमान इरशाद का भी फॉर्म ठीक ठाक है और रिकॉर्ड भी ठीक ठाक है, ठीक है। तो आप इस तरीके से हर एक प्लेयर का स्टैट्स देखते हुए चल सकते हो। अब देखो दोस्तों दोनों ही टीम का हेड टू हेड देख लेते हैं। दोनों ही टीमें जब आपस में खेलते हैं तो किस प्लेयर का कैसा परफॉर्मेंस निकल के आता है। कराची की तरफ से बैट्समैन की बात करें तो मलिक का तीस का एवरेज है, इमाद वसीम उन्नीस का एवरेज है और जेम्स विंस ने एक मैच में चवालीस रन बनाए। पेशावर की तरफ से रदरफोर्ड का तैंतालीस का एवरेज है, एम हैरिस ने एक मैच में उनचास बनाया, कैडमोर का दस का एवरेज है। इसके बाद बॉलिंग से बात करें तो मोहम्मद आमिर पंद्रह मैच में सत्रह विकेट है, बाकी इमाद वसीम चौदह मैच में पाँच विकेट है। यहाँ से वहाब रियाज का रिकॉर्ड अच्छा है, यहाँ से मोहम्मद आमिर का रिकॉर्ड अच्छा है। ये चीज़ें देखते हुए चलना और ये चीज़ आपको प्लेयर बैटल में भी देखने मिलेगी, मैं अभी आपको दिखाऊंगा। वेन्यू रिकॉर्ड देख लेते हैं उससे पहले दोनों ही टीम जब दोनों ही टीम के प्लेयर जब इस ग्राउंड पे खेलते हैं तो किस प्लेयर का कैसा रिकॉर्ड है। देखो कराची की तरफ से एस खान, शर्जील खान तीस का एवरेज है, शोएब मलिक चौंतीस का एवरेज है, जेम्स विंस पैंतीस का एवरेज है इस ग्राउंड पे। वहीं अगर हम पेशावर की तरफ से बात करें तो बाबर आजम इकसठ का एवरेज है, रदरफोर्ड पच्चीस का एवरेज है, कैडमोर छब्बीस का एवरेज है, ठीक है। ये इस ग्राउंड के स्टैट्स हैं। बाकी अगर हम बात करें बॉलिंग बॉलिंग से तो इमरान ताहिर नौ मैच में तेरह, उमर दो मैच में तीन विकेट है और यहाँ से वहाब रियाज का रिकॉर्ड अच्छा है और अरशद इकबाल का रिकॉर्ड अच्छा है इस ग्राउंड पे, ठीक है। तो ये चीज़ें देखते हुए चलना। अब देखो प्लेयर बैटल की बात करते हैं। यहाँ पे देखो जेम्स विंस को वहाब रियाज ने टेस्ट मैचेस में दो बार आउट कर रखा है, कादिर और इकबाल से एक एक बार आउट हुए हैं, शर्जिल खान, इरशाद और वहाब रियाज से एक एक बार आउट हुए हैं, शोएब मलिक, वहाब रियाज ने इनको बासठ गेंदों में चार बार आउट किया, सिर्फ पचपन रन दिए हैं। इमाद वसीम को वहाब रियाज ने इकतालीस गेंदों में तीन बार आउट किया और छत्तीस रन दिए हैं।
और आमिर यामीन को भी वहाब रियाज ने आउट किया। तो यानी वहाब रियाज का यहाँ पे नाम आ रहा था और आपने हेड टू हेड में भी देखा था इनका नाम आ रहा था, इसी वजह से आ रहा था, ठीक है। अगर हम बात करें यहाँ पे तो देखो बाबर आजम को इमरान ताहिर ने पचास गेंदों में दो बार, राजा पक्षे को आमिर ने एक बार, पॉवेल को आमिर ने एक बार, ताहिर ने एक बार, रदरफोर्ड को ताहिर ने पाँच बार आउट किया उनतालीस गेंदों में, वहीं कैडमोर को ताहिर ने तीन गेंदों तीन बार आउट किया तैंतालीस गेंदों में, वहाब रियाज को ताहिर ने छः गेंदों में दो बार और आयुब को ताहिर ने एक बार आउट किया तीन गेंदों में। यानी यहाँ से इमरान ताहिर इंपॉर्टेंट है और मोहम्मद आमिर का भी रिकॉर्ड आपको अच्छा दिख रहा था हेड टू हेड में, ठीक है। अब हमने सारी चीज़ें देख ली, अब हम चलते हैं टीम की तरफ और वहाँ पे एक इन सब का कंक्लूजन निकालते हुए एक बेस्ट टीम बनाने की कोशिश करते हैं। दोस्तों यहाँ पे आपको हर एक हर एक प्लेयर के बारे में डिटेल्ड एनालिसिस करके बताया जाए कि कौन सा प्लेयर किस सिचुएशन में आपके लिए अच्छा पिक हो सकता है, कब आप किसको ड्रॉप कर सकते हो, कब आपको लेना ही लेना है किसी प्लेयर को, जिसके बेस पे अगर आप खुद की टीम बनाएंगे तो आपको ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा इंस्टेड ऑफ कॉपी। रीज़न यही है कि कुछ लोग आंख बंद करके कॉपी कर लेते हैं एंड then फिर बाद में ब्लेम करते हैं। देखो अगर आपको किसी प्लेयर को लेने के पीछे का रीज़न नहीं पता है तो आप लोग अंधा अगर कॉपी करोगे तो आप लोग पछताओगे, रिग्रेट होगा, क्योंकि आपको पता ही नहीं है किस प्लेयर को क्यों लिया जा रहा है और ना ही आप कुछ सीख पाओगे। तो मेरा यही रहता है, मैं यही बोलता हूँ कि अगर आप कॉपी भी कर रहे हो तो एटलीस्ट उस प्लेयर को लेने का रीज़न देख लो कि उस प्लेयर को क्यों लिया गया, ताकि आपको रिग्रेट ना हो। एटलीस्ट आप उस गलती से सीखेंगे, या फिर आपने अगर जीता भी तो आपको पता रहेगा कि हाँ एक स्ट्रेटेजी बनेगी कि हाँ इस तरीके से इस तरीके से टीम बनाया जाता है। तो वो चीज़ें आपको बहुत सिखा के जाती हैं, इसलिए बोलता हूँ कि कॉपी करने से पहले ये चीज़ें ध्यान रखा करो। देखो यहाँ पे आपके पास तीन ऑप्शन हैं, हैरिस, वेड, रॉसिंगटन। देखो हैरिस और रॉसिंगटन दोनों ही हिट और मिस टाइप के प्लेयर हैं। Most of the time mostly गेंदों को हिट करने जाते हैं, दोनों ही टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज हैं, या या तो वन डाउन आएंगे या तो ओपन करेंगे, ये ओपन करते हैं, ठीक है। बट एडम रॉसिंगटन के चांसेस अभी कम है खेलने के लिए, इसलिए अभी हैरिस की बात करें, इस टीम के अगेंस्ट एक मैच खेला इन्होंने, उनचास रन बनाए हुए हैं। हैरिस पावर हिटर है, लेकिन विकेट भी उतनी ही जाने के चांसेस है जितने रन बनाने के, बट बैटिंग विकेट है तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि ये रन बनाए प्लस विकेट कीपिंग से पॉइंट दे, इसलिए इनको लिया है। मैथ्यू वेड, देखो अगर इनकी टीम चेज करेगी तो हो सकता है आप इनको ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि हो सकता है कि फिर ये पाँचवें नंबर पे खेलने आए। अभी के लिए अगर इनकी टीम फर्स्ट बल्लेबाजी करेगी तो आप इनको लेके जा सकते हो, बल्लेबाजी आने के चांसेस हैं, हार्ड हिटर है प्लस बैटिंग विकेट है, तो एनी टाइम प्रमोशन हो सकता है। और एक चीज़ की विकेट के पीछे भी पॉइंट देंगे। अगर इनकी जगह रोसिंगटन खेलेंगे तो आप रोसिंगटन को ट्राई कर सकते हो, बट मुझे लगता है शायद रोसिंगटन ना खेले, ठीक है। अगर खेलेंगे तो ओपन करेंगे रोसिंगटन, और ऐसे टी ट्वेंटी में एक आध एक आध मैच छोड़ो तो मोस्ट ऑफ the matches में इन्होंने रन्स बनाए थे, बैटिंग विकेट के अच्छे खिलाड़ी हैं, बट वही है कि हर गेंद को हिट करने जाते हैं, कभी भी मिस हिट होता है तो जल्दी विकेट देने के भी चांसेस उतने रहते हैं। देखो बैटिंग सेक्शन से बाबर आजम मस्ट पिक रहेंगे और ज़्यादा बात करने की ज़रूरत है नहीं। शर्जील खान लास्ट सीजन इनका बहुत ख़राब गया था पीएसएल का, मोस्ट ऑफ द टाइम ये सिंगल डिजिट पे आउट हुए, और लास्ट के तीन मैचेज में आप टी ट्वेंटी में फॉर्म देखेंगे तो उसमें भी कुछ खास नहीं है, हाईएस्ट इनका ट्वेंटी प्लस का स्कोर है, तो वो एक थोड़ा दिक्कत वाली बात है। टॉप ऑर्डर का बल्लेबाज है, अभी के लिए मेरी टीम में फिट नहीं है। हाँ स्टैट्स अच्छा है, छब्बीस का एवरेज है, डिसेंट स्टैट्स है, लेकिन ये है कि कभी कभार ये हिटिंग करने के चक्कर में पावर प्ले में विकेट दे देते हैं, फॉर्म अच्छा नहीं है इसलिए मैंने नहीं लिया है। रोमन पवेल अभी जो I L T twenty चल रहा था उसमें अच्छा स्कोरिंग किया था इन्होंने, स्टार्टिंग में तो बॉलिंग भी डाल रहे थे, बट यहाँ पे बॉलिंग नहीं डालेंगे। और देखो इनका एक चीज़ का दिक्कत रहता है कि अगर इनकी टीम सेकंड बल्लेबाजी कर रही है या फिर तो बल्लेबाजी कितना मिलेगा नहीं मिलेगा वो कहना बहुत मुश्किल है। और फर्स्ट बल्लेबाजी में अगर जल्दी विकेट गिर रहा है तो इनका डिमोट डिमोशन हो सकता है, और अगर जल्दी विकेट आ जल्दी विकेट नहीं गिरता है तो इनका प्रमोशन हो सकता है, और उस सिचुएशन में कभी-कभी हिटिंग के चक्कर में जल्दी भी आउट हो सकते हैं। तो अगर इनकी टीम फर्स्ट बल्लेबाजी कर रही है तो ही आप इनको लेके जाइएगा, अदरवाइज आप इनको छोड़ने का रिस्क ले सकते हो। अभी के लिए मैंने छोड़ रखा है। हैदर अली का भी परफॉर्मेंस लास्ट के पिछले डेढ़ दो सालों में बहुत डाउन गया है। पहले ये टेक्निकल बल्लेबाज माने जाते थे और most of the time scoring करते थे, कंसिस्टेंट स्कोरिंग के लिए जाने जाते थे, बट पिछले डेढ़ दो सालों में इनका करियर बहुत डाउन गया है और उन्होंने स्कोरिंग भी उतनी अच्छी नहीं की है। ठीक है, हिटर्स का प्रमोट प्रमोशन होता है तो इनका डिमोशन भी हो जाता है कभी कभार। अभी जेम्स विंस को लिया I L T twenty में गजब का फॉर्म था। शोएब मलिक का अभी बी पी एल में फॉर्म अच्छा था, मस्ट पिक रहेंगे, most of the time scoring करते हैं, कंसिस्टेंट स्कोरिंग के लिए जाने जाते हैं। कैडमोर का भी अभी I L T twenty में एक शतक भी आया और रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है। तो मैंने इन चार प्लेयर्स को लिया जिनका रिसेंट फॉर्म अच्छा है और रिसेंटली इन्होंने क्रिकेट भी खेली हुई है। इसके अलावा पॉवेल एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे, शर्जील खान आपके लिए ट्रंप पिक का, का काम करेंगे। रदरफोर्ड काफ़ी नीचे आते हैं, प्रॉब्लम ये रहता है कि इनकी बल्लेबाजी कभी भी डिमोट और प्रमोट हो सकता है अकॉर्डिंग टू सिचुएशन, तो कितनी बल्लेबाजी मिलेगी, कितने किन, आ, कितना मौका मिलेगा वो कहना बहुत मुश्किल है, इसलिए स्मॉल लीग में एक risky pick. Haris Sohail most probably नहीं खेलेंगे, राजापक्सा काफ़ी नीचे आएंगे, आ, खेल सॉरी राजापक्सा भी मोस्ट प्रोबेबली नहीं खेलेंगे, नीचे तो क्या ही आएंगे, ये आपको मिडल ऑर्डर पे खेलते हुए दिखेंगे। फॉर्म उतना अच्छा नहीं है तो मैं टी ट्वेंटी में ज़्यादा स्पेशलिस्ट इनको मानता नहीं हूँ, फिलहाल के लिए मैंने इनको छोड़ रखा है। हारिस सोहेल का रिकॉर्ड अच्छा है, बट वही है कि अभी ये टी ट्वेंटी क्रिकेट खेले नहीं है तो कैसा परफॉर्म रहेगा, अगर खेलते भी हैं तो वो एक रिस्क वाली चीज़ आएगी, इसलिए स्मॉल लीग में अच्छी पिक नहीं रहेंगे। तैयब ताहिर का रिकॉर्ड अच्छा है और रिसेंट फॉर्म भी लिस्टे में अच्छा था, तो अगर आप इनको ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो अगर खेलते हैं, लेकिन ट्रम्प पिक के तौर पे, ठीक है, तो ध्यान रखना। एस आई खेल सकते हैं, रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं था लिस्टे में अभी, बट डिसेंट ऑप्शन रह सकता है, अगर खेलते हैं टॉप ऑर्डर में आएंगे मोस्ट प्रोबेबली, आप मिनी जी एल एक टीम में ट्राई कर सकते हो, बट स्मॉल लीग के लिए ये चार बेस्ट ऑप्शन है जो अभी के लिए लिए हुए हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में इमाद वसीम मस्ट पिक रहेंगे, कैप्टन है टीम के, चार बार पूरी गेंदबाजी कर सकते हैं, प्लस इनके पास बल्लेबाजी भी अच्छी है, हार्ड हिटिंग कर सकते हैं, यहाँ पे अपने आप को एनी टाइम ये प्रमोट कर सकते हैं। मस्ट पिक रहेंगे जिमी निशाम, उसके बाद ठीक ठाक ऑप्शन है क्योंकि इनका भी जो रिसेंट परफॉर्मेंस है ऐसे टी ट्वेंटी में काफ़ी बेहतर रहा, बल्ले गेंद दोनों से परफॉर्मेंस किया है, तो मस्ट पिक रहेंगे। उसके अलावा नीचे आमिर जमाल अगर खेलते हैं तो डिसेंट पिक रहेंगे, स्टैट्स उतने बुरे नहीं है। उसके बाद शकीब अल हसन मोस्ट प्रोबेबली नहीं खेलेंगे अभी। उसके बाद कासिम कासिम अकरम, इनका गेंदबाजी का श्योर नहीं है, बेन कटिंग का भी गेंदबाजी का श्योर नहीं है। डी अजीज खेलेंगे तो ठीक ठाक ऑप्शन है, बट श्योर नहीं है अभी कितनी गेंदबाजी मिलेगी नहीं मिलेगी, इसलिए नंबर ऑफ बॉलर काउंट करने के बाद ही ये लोग अच्छे पिक रहेंगे। आप जो अगर देख रहे हैं तो यहाँ पे स्मॉल लीग के लिए जमाल और शकीब अल हसन और यहाँ पे डी अजीज, ये लोग अच्छे पिक रहेंगे। अब देखो जेम्स फुलर, जैसे मैंने आपको बताया कि इनकी टीम से जेम्स फुलर की टीम जो डेथ बॉलर्स हैं वो मोहम्मद आमिर हो गए, एक दूसरे मीर हमजा खेल रहे हैं, तो मोस्ट प्रोबेबली जेम्स फुलर आपको डेथ में गेंदबाजी करते हुए दिख सकते हैं। एंड विकेट टेकिंग गेंदबाज है, बस इनका जो ऐसे टी ट्वेंटी में फॉर्म था वो उतना अच्छा नहीं था और वहाँ पर इनको डेथ में भी गेंदबाजी नहीं दी जा रही थी, बट उससे पहले अगर आप देखेंगे तो इनका टी टेन और उसके बाद टी ट्वेंटी ब्लास्ट काफ़ी बेहतर गया था, तो आप इनको हल्के में नहीं ले सकते, खास करके जब इनका टीम फर्स्ट गेंदबाजी करे और इनकी टीम से नंबर ऑफ बॉलर्स पाँच ही खेल रहे हो, प्लस ये आमिर के बाद ये मेन बॉलर हैं, तब ये डेथ में आएंगे, ध्यान रखना, तब ये मस्ट have pick हो जाएंगे, ठीक है। तब शायद नीशम की जगह हम इनको ट्राई कर सकते हैं या फिर एक विकेट कीपर कम कर सकते हैं, तब इनको ट्राई कर सकते हैं। उसके बाद देखो बॉलिंग सेक्शन से मोहम्मद आमिर और वहाब रियाज तो मस्ट पिक, दोनों एक दूसरे टीम के अगेंस्ट अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं। वहाब रियाज का तो आपको प्लेयर बैटल में भी दिखाया, मोस्ट ऑफ the बल्लेबाजों को अच्छा खासा आउट किया हुआ है। टाई के चांसेस है नहीं खेलने के, अगर खेलते हैं तो मस्ट have pick रहेंगे, ध्यान रखना। पी हॉट्स ग्लो का रिसेंट परफॉर्मेंस अच्छा था, जो अभी इनका जो बीबीएल गया है उसमें ठीक ठाक परफॉर्मेंस किया है, बट उसमें भी इन्होंने इनकन्सिस्टेंसी दिखाई है विकेट निकालने के मामले में। अभी के लिए मैंने छोड़ दिया है, फ्रेश विकेट रहेगा तो मैं ज़्यादा एक्सपेक्ट कर नहीं रहा हूँ स्पिनर से। बाकी नीचे उस्मान कादिर के ऊपर रिस्क ले सकते हो, मतलब अगर हॉट्स ग्लो और उस्मान कादिर दोनों में से जो भी खेले, दोनों स्पिनर है और लेग स्पिनर है, दोनों में से जो भी खेले वो सेकंड इनिंग में अगर बॉलिंग डालते हैं तो आप उनको ऊपर रिस्क ले सकते हो। मुकीम एक डिसेंट ऑप्शन रहेंगे, इमरान ताहिर मस्ट पिक रहेंगे, सामने वाली टीम के मैक्सिमम बैट्समैन को अच्छा खासा आउट किया हुआ है और अभी इनका फॉर्म भी ठीक ठाक है, मस्ट पिक रहेंगे। थोड़ा सा इधर गड़बड़ हुआ था फॉर्म अभी बीच में, लेकिन उसको थोड़ा सा मेंटेन किया है और बीच में एक आध मैच में विकेट लेस भी गए। मीर हमजा ग्रैंड लीग में जरूर रिस्क ले लेना इनके ऊपर, अगर इनकी टीम से ये आमिर और जेम्स फुलर खेलते तो ये भी एक ओवर डेथ में लेके आ सकते हैं, ध्यान रखना पांचों गेंदबाज के रूप में खेलेंगे तो आप इनको ट्राई कर सकते हो, डेथ में आ सकते हैं, ठीक है। लेकिन वो ग्रैंड लीग में ही ट्राई करना है या मिनी जेल में, स्मॉल लीग में रिस्की रहेंगे। तबरेज़ शम्सी नहीं खेलेंगे, खेलेंगे तो मस्ट पिक। रिचर्ड ग्लीसन अगर खेलते हैं और इनकी टीम के लिए वहाब रियाज के बाद यही है डेथ बॉलर, तो आप इनको अपनी टीम में जरूर ट्राई कर लेना फर्स्ट इनिंग में। सलमान इरशाद और अरशद इकबाल खेलते हुए दिख सकते हैं अगर रिचर्ड ग्लीसन नहीं खेलेंगे तो, जो इनके लिए बोला वही सेम चीज़ इनके लिए भी है, दोनों ही डिसेंट बॉलर हैं विकेट निकालने के मामले में, प्लस डेथ में आ सकते हैं, तो जो भी खेले उनको ट्राई कर सकते हो। मुजीब रहमान अभी अनअवेलेबल है, नीचे और कोई इतना अच्छा ऑप्शन है नहीं। एक बार और याद दिला दूँ, विजन इलेवन पे फ्री गिव चल रहा है इस मैच में दस हज़ार का, अभी तक आपने Signup नहीं किया है तो जल्दी से कर लो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। विजन इलेवन का डेली फ्री गिव देखने मिलता है आपको, यहाँ पे आप डेली फ्री में गिव में पार्टिसिपेट करके पैसे विन कर सकते हैं एंड उसको इंस्टेंट विड्रॉल कर सकते हैं। तो जिसने ज्वाइन नहीं किया जल्दी से जाके ज्वाइन कर लो। अभी के लिए जो टीम बन रही है कुछ इस प्रकार से, यहाँ पे कप्तानी डिफॉल्ट बाबर आजम, वाइस कप्तानी इमाद वसीम को दिया। आप इसको रिवर्स भी कर सकते हो। आपके पास कैडमोर और जेम्स विंस फॉर्म के अकॉर्डिंग ये लोग भी अच्छे ऑप्शन है स्मॉल लीग के captaincy vice captaincy. Grand league में एम हैरिस को जरूर ट्राई कर लेना, शोएब मलिक, जिमी निशम, वहाब रियाज, मोहम्मद आमिर जिसकी टीम पहले बॉलिंग करे क्योंकि इनका रिकॉर्ड अच्छा है, ठीक है। तो ये लोग को जीएल में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करना है। ट्रम्प पिक के तौर पर शर्जिल खान, हैदर अली, जेम्स फुलर, जो आपको मैंने कंडीशन बताया जेम्स फुलर का किस सिचुएशन में डेथ में आ सकते हैं। उस्मान कादिर, उस्मान कादिर अगर यहाँ पे जो है ये लोग तबरेज़ शामसी को खिलाते हैं तो फिर उनको ट्राई करना। उसके बाद मीर हमजा, इनका भी सिचुएशन बताया फर्स्ट इनिंग में। बाकी अगर कोई न्यू प्लेयर खेलता है लाइक जिसको हमने कवर नहीं किया है, अगर वो प्लेइंग इलेवन में आ गया तो वो फिर मैं आपको टेलीग्राम पर इन्फॉर्म कर दूंगा, इसलिए लिखा हुआ है टेल you after toss, ठीक है। बाकी इन प्लेयर को ट्रम्प पिक के मामले में आप एज अ प्लेयर यूज़ कर सकते हो। तो ट्रम्प पिक का और जीएल कैप्टन वाइस कैप्टन का यूज़ करके आप लोग अपनी जीएल टीम बना सकते हो। ये वाली टीम जो है एसएल की टीम है, इसे ग्रैंड लीग में लगाने की गलती मत करना। काफ़ी लोग कमेंट करते हैं उनचास रुपये से ज़्यादा नहीं आता। भाई ये स्मॉल लीग की टीम है, हम इसे एक दो मेंबर की टीम में खेलते हैं, इसे आप लाखों के मेंबर में लगाओगे तो वो आपकी बेवकूफ़ी है। मैं आपको इसलिए हमेशा बोलता हूँ कि यहाँ पर ये एसएल की टीम है, इसे ग्रैंड लीग में लगाने की गलती मत करना। आफ्टर टॉस के बाद कुछ भी चेंज होगा इसमें हम टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करेंगे बिल्कुल फ्री में। आपको मैंने बताया हुआ है मैथ्यू वेड को कैसे ड्रॉप करना है, तो उस तरीके से भी आप कर सकते हो। बट फाइनल टीम आपसे टेलीग्राम पे शेयर की कर दी जाएगी बिल्कुल फ्री में। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक है, जाइए और जुड़ जाइए, बिल्कुल फ्री है। वीडियो से कुछ सीखा हो तो लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।